नमस्कार दोस्तों कुकिंग एक्जाम में आपका स्वागत है आज हम खोए और मैदे से रजगुला बनाएंगे और ये देखे हमारा रजगुला कितना टेस्टी लग रहा है कोई ठूटे नहीं है और इसकी चाशनी भी देखे किती पतली है और इस तरीके से आप इसे सब भी कर सकते हैं soft और spongy रजगुला ये देखे किता सौफ है हमने इसको कट किया बहुत आसानी से कट हो गया और अंदर भी आप देख सकते हैं अि ना बहुत ज्यादा खोया देखता है ना बहुत ज्यादा मेदा बहुत अच्छे से मिला हुआ है सब कुछ चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं इसको हम बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे खोया और खोये को हम मैदे के साथ मिक्स कर लेंगे खोये और मैदे का जो रेशियो होना चाहिए वो वन थर्ड का होना चाहिए जितना आप खोया लीजे उसका वन थरड़ा मैदा मिक्स करिए और एक पिंच आप डालेंगे बेकिंग सोडा और फिर इसको लगभगा बारा मिनट तक तस से बारा मिनट तक इसको अच्छे से मसलिएगा थोड़ा सा दही के पानी के साथ बहुत थोड़ा सा दही का पानी उसकरिएगा इसको इस तरीके से मिला लीजेगा अच्छे से और मिलाने के बाद इसको इस तरीके से सेट करिएगा जैसे आपका आटे का डो होता है अभी ये बहुत गीला लग रहा है, लेकिन अभी ये मिलाते मिलाते आपके डो की तरह हो जाएगा, बिल्कुल आटे की डो बन जाएगी, आपको आटे में थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी यहाँ पे, खोए में, खोए को और मैदे को, और सोड़े को एक पिंच सोड़े को ड थोड़ी देर बार ऐसा होगा कि आपके तल्वे पे बिल्कुल भी मैदा यह जो डो है नहीं लगेगा कुले में कुछ होता नहीं बहुत सिंपल रेसिपी होती है बहुत थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है यहां पर आटे को खुब अच्छे से मिला लीजेगा मैदे के साथ और सोड़े के साथ फिर यह रेखे अभी हमारा यह चिकना नहीं बनना इस वज़े से हम थोड़ी से दही के पानी की हेल्प ले रहे हैं दही का पानी है यह और खोया बनाने के लिए आप हमारे नेक्स वीडियो को भी देख सकते हैं खोया हमने घर पे ही बनाया है और यह देखिए इस तरीके से हम गोलिया बनाएंगे ये देखिए हमारे गुलिया बन कर त्यार हो गई है एक पाव खोया था और उस एक पाव खोये से हमने बनाया है इतने सारे रस गुले आप अपनी साइस को घटा बढ़ा सकते हैं और खोये को हमने यहाँ पर मिल्क पावडर से बनाया था इसलिए आप इसको जरूर देखेएगा हमारे नेक्स वीडियो में यहाँ पर हमने लिया है दो कटोरी चीनी और दो कटोरी पानी पानी और चीनी के रेशियों को सेम रखिएगा और थोड़ा सा आप यहाँ पर इलाइची पावडर भी डाल सकते हैं उससे रसकुले का टेस अच्छा आएगा और एक तरफ हमने कडाही रख दी है हम कडाही में अपने रसकुले को दीरे दीरे फ्राई करेंगे बहुत दीरे से डालिएगा स्टार्टिंग में थोड़ी साफधानी बरतनी पड़ती है इस तरीके से डाल दीजे और हमारा जो ओयल है बहुत हलका गरम है रसकुले को फ्राई करने में ही यहाँ पर सारा ट्रिक है यहाँ आपको ध्यान देना है कि आपका रसकुला तल्वे पे लगे नहीं और अपने ओयल की मातरा थोड़ा सा जादा रखिएगा जिससे रसकुला डिप रहे बिलकुल उसी में अब हम इसको इस तरीके से शेक करेंगे तल्वे पे ना लगने के लिए क्लचल जैसे ही आप लगाते हैं तो यह बहुत सॉफ्ट होता है तूटने का डर बहुत जादा होता है इस वज़े से हम थोड़ा सा शेक करेंगे लेकिन कडाही के हैंडल को पकड़के अब हमारी जो रसगुले हैं वो थोड़े देर पक चुके हैं तो अब यहाँ पर आप क्लचल यूज़ कर सकते हैं उत्ती जादा अप टेंशन नहीं होगी लेकिन वो भी हराम से और हमेशा हम रसगुले को धीमी आज पर ही बनाएंगे देखें अब अपने से ही मूव हो रहे हैं और पक रहे हैं और इसको निकालने के बाद हम डारेक्ली चार्सनी में डालेंगे मिल्क पाउडर से अगर आप खोया बनाते हैं तो आपके खोय की कौन्टिटी बढ़ जाती है इसलिए हम एक और नई वीडियो आपको दिखाएंगे मिल्क पाउडर से खोया बनाना और ये देखें हमाई चार्सनी भी बन गई है ये एक तार की चार्सनी बोलते हैं इसे थोड़ी दिर में आपकी चार्सनी बनकर त्यार हो जाती है चार्सनी में कोई रिक्कत नहीं होती बस एक थोड़ा सा आपके हाथ को जब छोड़े तो एक बून की तरह छोड़े तो इसे हम बोलते हैं एक तार की चार्सनी अब हमारी चासनी रेड़ी है इसमें थोड़ा सामने लाचे पाउडर डाल दिया है आप अपने टेस्टे रखें रजगुले भी हमारे पक चुके हैं इसको मैंने पूरे प्रोसेस को धीमियाज पर किया है इस वज़े से थोड़ा समय लेता है यहां पर सबसे ज़्यादा मेहनत आपको करनी होती है आटे में इसका डो बनाने में और उसके बाद फिर यहां पर थोड़ा साब को सावधानी बरतनी पड़ती है कल्चल का यूज़ करने में और यह हम इसको डार्क भी डाल ली चास्नी में डाल देंगे इसी तरीके से हम अपने सारे रसल गुल्ड़ बना लेंगे और इसमें डाल देंगे और आधे घंटे तक इसको बिल्कुल release Italis ए मिद्टीस कre लगा हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा थैंक यू